उन्नीस जून दो हजार तेईस प्राता मुरली उम शांती बापदादा मधुबन मीठे बच्चे मुख में मुहलरा डाल लो अर्थात अपने शांती स्वधर्म में स्थित हो जाओ तो माया कुछ भी कर नहीं सकती प्रश्ना एक शिवबाबा ही भोलानात है दूसरा कोई भी भोलानात नहीं हो सकता क्यों? उत्तर क्योंकि एक शिवबाबा ही है जिसे अपने लिए कोई भी तमन्ना इच्छा नहीं वहां आकर बच्चों का सेवाधरी बनते हैं बच्चों को माया की गुलामी से चुडाते हैं, हर बच्चे को आप समान मास्टर ज्यान सागर बनाते हैं, ज्यान रतनों से जोली भरते हैं ऐसा निशकाम सेवाधारी दूसरा कोई भी हो नहीं सकता इसलिए भौलानाथ एक शिवबाबा को ही कहेंगे गीत, भोलानाच से निराला, ओम शान्ती, भक्ती मार्ग में जो होकर गए हैं, उनकी महिमा गाते हैं कि ऐसा था, जो यहां हैं उनको कहेंगे कि ऐसे हैं, शरीर छोड़ गए तो कहेंगे ऐसा था, जरूर परमात्मा की भी महिमा करते हैं, नहीं तो महिमा क्यों होती, भी प्र सब भक्तों का भगवान एक है। फिर आते हैं सतो प्रधान में। नंबरवार ही आएंगे ना। पहले देवताएं, फिर क्षत्रिय, फिर वैश्य। आएंगे। वर्ण बदलेंगे जरूर। कोई अच्छा काम करके जाते हैं तो उनकी महिमा करेंगे। वह तो अलपकाल के लिए महिमा चलती हैं क्योंकि बच्चे जानते हैं, विनाश सामने खड़ा है। सबसे जास्ती महिमा उनकी होती है, जो पहले पहले आते हैं। भक्ति मार्ग में पहले पहले शिवबाबा की ही पूजा शुरू होती है, अभी होकर जाते हैं। इनका गायन पूजन फिर भक्तिमार्ग में होता है सत्यूग में तो भक्ती होती नहीं उन्हों को यह भी पता नहीं होता कि पहले क्या था अत्वा सत्यूग के बाद त्रेता होगा इसमें बुद्धी से काम लेना होता है भक्ती मार्क शुरू होता है द्वापर से जो गुद्धिवान बच्चे हैं वहा अच्छी रीती समझ सकते हैं जिनको ज्यान की कंठी पड़ी हुई है है सब पैरट्स तोते कोई को अच्छी कंठी रहती है कोई तो कुछ भी समझते नहीं है कबूतर है कबूतर सीख नहीं सकते है अमरनाक में कबूतर दिखाते है कबूतर सिर्फ पैगाम पहुचाते है तोते जो सुना वहार रिपीट करते है कबूतर रिपीट नहीं कर सकते यहां भी ऐसे हैं जो सुनकर रिपीट नहीं कर सकते उनको कबूतर कहेंगे इस समय अनुसार ह्यूमन तोते भी है और ह्यूमन कबूतर भी है इस समय के जो भी मनुष्य है जो कुछ बोलते हैं वह कोई काम का नहीं बाप है रूप बसंद बाबा ने समझाया है इनका कोई बड़ा रूप नहीं है कोई पूछे शिव बाबा का रूप क्या है तो समझाना चाहिए शिवबाबा का रूप ऐसे है जैसे आत्मा का है जैसा बाप वैसे बच्चे आत्मा कोई छोटी बड़ी नहीं होती है ना बाप कोई बड़ा है वह है परमपिता परम आत्मा वहीं हमको समझाते हैं उनका नाम ही है भोलानात वह बहुत भोलानात है अपने लिए एक कौडी की भी तमन्ना नहीं रखते है बच्चे निश्चय करते हैं परमपिता परमात्मा ने इस शरीर द्वारा समझाया है आर्गंस बिगर तो आत्मा बोल न सके बाप खुद बैठ समझाते है कहते भी है कि परमात्मा आते है उनका नन्दी गण भी है उन्होंने बैल रख दिया है जानवर तो नहीं हो सकता ऐसे थोड़े ही है कि छलांग लगाकर बैल पर चड़ते हैं कहते भी है भागी रत, भाग्यशाली रत परंतु कोई को भी पता नहीं है वह पतित पावन कैसे आते हैं नर्प को स्वर्ब बनाने जरूर आया होगा तब गाते हैं भक्ती भी पहले पहले शिवबाबा की करेंगे नमबर वन वास्तव में सच्ची महिमा उनकी ही है अब तो कुत्यबिली आदी सब की महिमा करते रहते हैं नंदीगण बनाते हैं बैल को लेकर घूमते हैं अब यह शिवबाबा इस नंदीगण में आकर तुमको ग्यान सुना रही है ग्यान दूद दे रही है उनकी महिमा कितनी है भोलानात भगवान है सब की जोली भरने वाला शिव के आगे नहीं कहेंगे कि जोली भर दो क्योंकी समझते हैं वा निराकार है शंकर के आगे जोली ले जाते हैं भरने लिए विश्णो और ब्रह्मा के पास नहीं जाते हैं शंकर के पास जाते हैं क्योंकी शिव और शंकर को मिला दिया है समझते हैं कि शिव शंकर का रूप है पूजा करने वाले कुछ भी आक्यूपेशन को नहीं जानते हैं क्योंकि पहले-पहले जो पुजारी बना है उनको ही कुछ पता नहीं था इनको कहेंगे आप ही पूजय देवी देवता, आप ही पुजारी अभी तुम समझते हो, हम ही पूजय देवी देवता थे हम ही पुजारी बनते हैं शिफ तो है मूल्व तन्वासी परंतु मंदिर तो है, ना सुक्ष्मव तन्वासी ब्रह्माविष्ण शंकर का भी पाठ है क्योंकि आते तो है, ना शिफ को भी आना तो पड़ता है, शंकर का यहां काम नहीं, त्रिमूर्ती मार्ग भी नम रखते हैं, त्रिमूर्ती का स्टैंप भी बनाते हैं, उसमें फिर शेर दिखाते हैं, नीचे लिखा है सत्यमेव जयते, ऐसे ठीक है, सिर्फ शिफ का नामनिशान नहीं रखा है, सत्य जमेव जयते जानवर के नीचे नहीं लिखा जाता है। सत्य तो एक बाप ही है। जो सच्ची कथा सुना कर हमको विजी बनाते हैं। सब बाते अच्छी रीती समझाते हैं। तुम मास्टर नॉलेज़फुल बनते जाते हो। जब से नॉलेज़ सुनना शुरू किया है, इनक में कागस खलास करते होंगे और फिर खलास करते रहेंगे। मुरली बच्चों के पास जरूर जाएगी। बहुत कापिया निकलेंगी। जाड वृद्धी को पाता रहता है। बच्चे जानते हैं माया के तूफान तो बहुत आते हैं। मुहलरा मुख में पड़ा हुआ हो तो माया कुछ नहीं कर सकती है। बाबा को याद करना बहुत सहेज है। हम आत्मा है, आत्मा कहती है मेरा स्वधर्म है शांद। हम सब परदेशी हैं। इस माया के देश में आते हैं। एक गीत है ना ओ दूर देश के रहने वाले। सब आत्माएं दूर देश की रहने वाल तुम अब जान गए हो बरोबर हम परदेश में हैं। कहते हैं, कुझे कलियूगी पतित दुन्या से स्वर्ग पावन दुन्या बनाना है। श्री कृष्ण तो है फर्स्ट प्रिंस। उनके लिए समझते हैं, हमको राज्योग सिखाया था। परन्तु अभी तुम जानते हो राज्योग सिखाने वाला भोलानात आया है। भोलानात नौलिजफुल बाप को कहा जाता है। फिर श्री कृष्ण के ऊपर कलंक लगा देते हैं। वास्तव में वह श्री कृष्ण के ऊपर नहीं लगाते, बाप के ऊपर लगाते हैं। पहले दादा के ऊपर कलंक नहीं लगता था। बाप के आने पर कलंक लगाए हैं। चलते चलते राही ने आकर प्रवेश किया तब से देखो कितने कलंक लगाते आए हैं यहां रास लीला आदी सब खेल उनके हैं वही बच्चों को बहलाते हैं बच्चे जानते हैं हमको बाबा मिला है बाबा से हम रत्नों की जोली भर रही हैं शास्तरों के ज्यान को रत्न नहीं कहा जाता यहां है ज्यान रत्न एक एक रत्न लाखों रूपय का है इस समय सभी मनुष्य एक दो को पत्थर मारते मारते पत्थर बुध्धी बन गए हैं बाप आकर पत्थर बुध्धी से पारस बुध्धी बना देते हैं कब्रिस्तान से परिस्तान बन रहा है, यहां तो घड़ी-घडी काल खाकर कब्रदा खिल कर देता है, वहां तो ऐसे नहीं होता, जैसे सर्प पुरानी खाल उतार नहीं ले लेते हैं, वैसे पुराना शरीव छोड़ नया ले लेते हैं, यहां द्रश्तान्त बाबा अभी देते हैं, इनको फि कोई कहते जोती-जोत में लीन हो जाती है, अनक मत है, अब तुमको मिलती है एक मत, उस पर चलना पड़े, बापा कहते हैं, तुम जन्म-जन्मांतर मुझे पुकारते हो, मैं एक ही बार आता हूँ, तुमने बहुत पुकारा मैं गुलाम तेरा, बाप आकर गुलामने से तुम माया के गुलाम बन पड़े हो बाप आकर उनसे लिबरेट करते हैं तुम जानते हो हमने बहुत भक्ती की है अब भक्ती का फल देने बाप आये है अब भक्ती का पार्ट पूरा हुआ ज्यान, भक्ती फिर है वेराग्य वेराग्य भी दो प्रकार का है वह सन्यासियों का वैराग्य है घरबार छोड़ने का यह तुम्हारा है सारी पुरानी दुनिया से वैराग्य यह तो तुम बच्चे जानते हो यह सब भस्म हो जाने है कुछ भी नहीं रहेगा किनकी दबी रहेगी धूल में फिर ऐसे समय चोर आदी भी आकर लूटते हैं जैसे एरोप्लेन गिरते हैं आग लगती है तो चोर अंदर घुश जाते हैं आसपास वाले भी लूट लेते हैं काइन तो मिलता है जब तक पुलीस आए यह विनाश तो होना ही है कितनी बड़ी स्रिशी है तुम जानते हो अमेरिका आदी तरफ तो सुख का पाम्प है क्रिश्यन पिछाडी वाले हैं ना उन्हों के सुख का पार्ट अभी है कितनी हिम्मत रखते हैं स्टार्स पर चंद्रमा पर जाएंगे सूर्य तरफ नहीं जाते हैं समझते हैं वह जला देगा कोशिश करते हैं चंद्रमा में स्टार्स में जमीन ले लेवे सूर्य वन्षी चंद्रवन्षी नाम सुना है तो समझते हैं शायद वहां कोई दुनिया है जापानी लोग अपने को सूर्य वन्षी कहलाते हैं कोई क्या कोई क्या कहलाते हैं, अब तुम जानते हो भारत बरोबर सुर्यवनशी चंद्रवनशी था, इन जैसा उच खंड कोई हो नहीं सकता, यह ड्रामा बना बनाया है, इसमें बदली सदली होने की बात नहीं, यह तो समझने की बात होती है, बच्चे जब शांत में बैठते हैं तो हमेशा स्वधर्म में बैठना है बाप को याद करना है शांती के लिए कोई जंगल में नहीं जाना पड़ता है कोई भी आये तुम समझा सकते हो कि शांती तो गले का हार है तुम धूनते कहा हो आत्मा कहती है मेरा स्वधर्म शान्थ है फिर यहां शरीर में आने से टौकी बनता हूँ साइलेंस में तो नाटक होता नहीं पहले मूवी बाइसकोप चलता था सुक्ष मवतन में भी मूवी होती है आवाज नहीं निकलता उसी समय जो कल पहले समझा था वह समझ कर आकर सुनाते हैं कोई नई बात नहीं सारा ड्रामा हमको 84 जन्म नाच नचाता है यहां अनादी ड्रामा है सब शरील लेकर अपना-पना पाट बजाते हैं मीठे मीठे बच्चों या शिबाबा कह रही है आत्माओं से बात करते हैं मामेकम याद करो यहां ब्राहमा नहीं कहेंगे कि मामेकम याद करो कितनी गुहा बाते हैं यह कहता है मुझे भी उनको याद करना पड़ता है मैं भी ब्रह्मपुत्रा नदी हूँ ब्रह्मपुत्रा नदी और सागर का मेला लगता है सरस्वती और सागर का मेला नहीं लगता है मेला एक ही लगता है कलकत्य में ब्रह्मपुत्रा नदी और सागर के संदम पर बहुत भारी मेला लगता है ब्रह्मपुत्रा एक है और मेला भी एक बार लगता है तो यहां भी यहां मेला लगता है सागर न हो तो मेला थोड़े ही कहेंगे मम्मा जाती है तो नदियों का मेला लगता है यहां मेला लगा है सागर और ब्रह्मकुत्रा नदी के साथ यहां तो तुम आपे ही समझ सकते हो अगर विचार सागर मन्थन कर सकते हो तो विचार करो यह सागर चैतन्य है, वह जड़ है सब नदिया सागर से निकली हुई है यहाँ है मंगल मिलन बाप घड़ी-घड़ी समझाते हैं, मामेकम याद करो बच्चे भी कहेंगे बाप को याद करो मामेकम याद करो बच्चे यह तुम नहीं कह सकते बाबा इंद्वारा कह सकते हैं बच्चे मामेकम याद करो तुम सम्मुख बैठे होना तुम कहेंगे शिव बाबा कहते हैं मुझे याद करो सब को कहना है कि बाप को याद करो तो अंत मती सो गती हो जाएगी मौत तो सबका होना ही है अभी तो क्या लगा पड़ा है अमेरिका आदी कितना बड़ा है यह बंबई आदी कुछ भी नहीं रहेगी बहुत थोड़े होंगे अभी तो राज्य करने वाले कितने करोडों है वहां तो शुरू में बहुत थोड़े होते हैं पीछे आते जाते हैं, बच्चों को समझाया जाता है माया बड़ी प्रबल है, याद करने नहीं देगी, विखनर डालती रहेगी, बाबा से बेमुक करेगी, परंतु कुरुशार्थ पूरा करना है, पक्का महावीर बनना है, योग ऐसा रहना चाहिए जो माया कभी हिला ना स अच्छा, मिठे मिठे सिकील्धे बच्चों प्रती मातपिता बाप दादा का याद, प्यार और गुडमार्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते, धाला के लिए मुख्यसार, एक अपने शान स्वधर में स्थित रहना है, माया से बचने के लिए मुख में मुहलरा डाल लेना है, दो, पुरानी दुन्या से बेहत का वैराग्य रखना है, विनाश के पहले अपना सब कुछ सफल कर लेना है, वर्दान, अपनी हिम्मत के आधार पर उमंगुत्सा के पंखो से उढने वाले श्रेष्ट तकदिर्वान भव, कभी कुछ भी हो लेक अपनी हिम्मत नहीं छोड़ना, दूसरों की कमजोरी देखकर स्वयन दिलशिकस्त नहीं होना, पता नहीं हमारा तो ऐसा नहीं होगा, ऐसा संकल्प कभी नहीं करना, कदिर्वान आत्माएं कभी किसी भी प्रभाववा आकर्शन में नीचे नहीं आती, वे सदा उमंगुत् सेफ रहती है, जो पीछे की बाते, कमजोरी की बाते सोचते हैं, पीछे देखते हैं, तो पीछे देखना अर्थात रावण का आना, स्लोगन, हर एक की राय को सम्मान देना ही सम्मान लेना है, सम्मान देने वाले अपमान नहीं कर सकते, झाल